तो आज हम बनाने वाले हैं भिंडी की सब्ज़ी। हरी सब्ज़ियाँ हेल्थ के लिए बहुत बढ़िया रहती है और जो सीजनल सब्ज़ियाँ मिल रही हो हरी, वो ज़रूर खाना चाहिए। हेल्थ के अकॉर्डिंग वो बहुत बढ़िया रहता है। और आज जो हम सब्ज़ी बना रहे हैं भिंडी वाली, वो बिल्कुल हरी हरी दिखेगी, स्वादिष्ट बनेगी। इसमें ज़रा सा भी लसलसापन नहीं रहेगा, क्योंकि भिंडी की सब्ज़ी जब हम बनाते हैं ना तो वो एकदम अजीब सी लसलसी टाइप की बन जाती है। तो बिल्कुल ही वो उस तरीके से नहीं बनेगा, बढ़िया सब्ज़ी बनेगी। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो अच्छी लगी तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, वीडियो को शेयर कमेंट कीजिएगा और फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो हाय एवरीवन, मैं श्रद्धा आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल Shradha Home Life में। तो कैसे हैं आप लोग? आई होप आप सब बढ़िया होंगे। तो आज हम बना रहे हैं भिंडी की सब्जी, टेस्टी एकदम स्वादिष्ट रेसिपी। तो भिंडी की सब्जी बनाने के लिए हम ये अपने फैमिली के अकॉर्डिंग भिंडी ले लिए हैं। आपके फैमिली में जितने मेंबर हो उस हिसाब से आप भिंडी ले सकते हैं। और इस तरीके से भिंडी को धो लीजिए, धो करके इसे इस तरीके से कट करेंगे। भिंडी जब भी आप काटें ना तो उसे बढ़िया से पहले धो लें और तब फिर इसे काटें। अगर बड़ी भिंडी हो तो उसे तीन भाग में काटें और छोटी भिंडी हो तो उसे दो भाग में। थोड़ी बड़ी बड़ी साइज़ की अगर भिंडी काटेंगे ना तो वो देखने में भी बढ़िया लगती है और सब्जी खाने में बहुत बढ़िया लगेगी। तो सारी भिंडी को हम पहले काट लेंगे एक शेप में ही। अगर आप बड़े साइज़ में काट रहे हैं तो बड़ा साइज़ भी सेम ही रखिएगा, छोटे साइज़ में काट रहे हैं तो एक शेप में सारी सब्जी को इस तरीके से हम काट लेंगे। तो अब इसे रखेंगे साइड में और अब बारी है मसालों की। तो चलिए हम इसकी मसाले की तैयारी कर लेते हैं। अगर आप चाहें तो इसे सूखे मसालों से भी बना सकते हैं, लेकिन आज हम इसे पीस कर बनाने वाले हैं। तो इसके मसालों में हम लेंगे 12 से 15 लहसुन की कलियाँ, इससे टेस्ट बहुत बढ़िया आता है। दो चम्मच के लगभग हम लेंगे धनिया और एक चम्मच लेंगे हम सरसों, काली वाली सरसों और एक चम्मच पीली वाली सरसों। इस सब्जी में सरसों मेन मसाला होता है जो कि सब्जी का टेस्ट बहुत ही ज़्यादा बढ़ा देता है। और इसमें हम टेस्ट के अकॉर्डिंग तीखा रखेंगे तो इसके लिए हम लिए हैं चार हरी मिर्च, कुछ दाने लेंगे हम काली मिर्च के और आधा चम्मच के लगभग जीरा और आधा चम्मच हम लेंगे हल्दी पाउडर। तो अब इसे हम पीसेंगे और ये मसाले बिल्कुल ही नॉर्मल हैं जो कि लगभग सब सब्जी में पड़ते हैं। तो चलिए इसे हम फटाफट से पीस लेते हैं। इन मसालों को पीसकर एकदम बारीक सा पेस्ट बना लेना है, बिल्कुल इस तरीके से। तो ये देखिए मसाले हम पीस लिए हैं। अगर आप चाहें तो यहाँ पर लाल मिर्च जो सूखी वाली आती है वो आप ले सकते हैं, लेकिन हम इसे हरी मिर्च में बनाएंगे। तो सब्जी भी कट कर तैयार है, मसाला भी पिस चुका है। तो चलिए इसे अब हम बनाते हैं। तो इसे बनाने के लिए हम सरसों का तेल का यूज करेंगे। तो कढ़ाई को गरम करेंगे और इसमें हम डालेंगे दो चम्मच के लगभग सरसों का तेल। हमें ज़्यादा तेल का यूज नहीं करना है।
और जब तेल खूब बढ़िया से गर्म हो जाए तो इसमें हम डालेंगे पंच फोरन। और जब ये खूब बढ़िया से चटक जाए तब इसमें जो कटी हुई भिंडी हम रखे हैं उसे इसमें हम डाल देंगे। और इसे डालकर हम दो से तीन मिनट के लगभग भूनेंगे और फिर इसे हम ढक देंगे। और भिंडी को बस यहीं पर ढकना है ताकि भिंडी गलना स्टार्ट हो जाए। उसके बाद हम भिंडी को ढककर एकदम नहीं पकाएँगे, नहीं तो इसका कलर चेंज हो सकता है। तो ये देखिए भिंडी कितनी बढ़िया दिख रही है और ये थोड़ी बहुत लाल भी हो चुकी है। तो इसे थोड़ा सा दो तीन मिनट इसी तरीके से हम चला चला कर भून लेंगे। और ये देखिए ये चारों तरफ से भिंडी को आप जितना हो सके बढ़िया से भून लीजिए, लाल एकदम कर लीजिए। यही कारण होता है कि जब आप इसकी सब्जी बनाएँगे ना तो वो एकदम लिस लिसापन उसमें बिल्कुल नहीं रहेगा, बहुत बढ़िया सब्जी बनेगी। ये देखिए इस तरीके से जब भिंडी भिंडी भुन जाए तब इसमें हम ऐड करेंगे मसालों को। आप भिंडी में मसाला तभी ऐड करें जब लगे आपको कि भिंडी खूब बढ़िया से भुन चुकी है, तभी सब्जी एकदम परफेक्ट बनेगी। तो जब भिंडी भुन गई है तब इसमें हम ऐड करेंगे मसाला और इसमें डालेंगे एक कटा हुआ टमाटर और इसे खूब बढ़िया से हम भून लेंगे। और इन मसालों को चला चला कर खूब बढ़िया से भून लेना है। और इसमें नमक अभी ऐड हम नहीं करेंगे क्योंकि जैसे ही हम नमक ऐड करेंगे ये सब्जी गलाना शुरू कर देगा और सब्जी एकदम बेकार बन जाएगी, एकदम लिसलिसापन इसमें आ जाएगा। तो इसमें अब हम नमक भी ऐड नहीं करेंगे। ये सबसे बेस्ट टिप है इस सब्जी को बनाने का। तो चलिए इन मसालों को बढ़िया से हम भून लेते हैं। और इसमें भिंडी को ज़्यादा चलाना नहीं होता है। एक तरफ से मसाले में अगर लिपट जाए सब्जी तो उसे एक साइड सेकने दें, फिर उसे थोड़ी देर बाद चलाएं। थोड़ी थोड़ी देर पर भिंडी को चलाएं और मसाले भी भुन जाएँगे और भिंडी भी खूब बढ़िया से भुन जाएगी। और ये देखिए मसाले भुन चुके हैं क्योंकि कढ़ाई में भी चिपक चुके हैं मसाले, वो एकदम लाल हो चुके हैं, जले नहीं हैं। तो अब ये सही टाइमिंग है इसमें नमक ऐड करने का। और जब मसाले आप भुनेंगे ना तो वो भिंडी को एकदम छोड़ देगी, भिंडी में चिपकी हुई नहीं रहेगी, भिंडी अलग हो जाएगी और मसाले अलग हो जाएँगे। इससे पता चलता है कि मसाले बहुत बढ़िया से भुन चुके हैं। तब फिर इसमें हम ऐड करेंगे नमक, और नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही ऐड करें। अगर आप तीखा ज़्यादा खाते हो तो यहाँ पर थोड़ा सा लाल मिर्च भी ऐड कर सकते हैं। नमक डालने के बाद इसे दो से तीन मिनट के लगभग भूनें और उसके बाद इसमें हम ऐड कर देंगे पानी। पानी हमें ज़्यादा नहीं लेना है, बस आधा गिलास के लगभग हम पानी लेंगे।
और पानी डालने के बाद इस तरीके से इसे हम चला लेंगे ताकि जो कढ़ाई में मसाले चिपके हैं वो खूब बढ़िया से इसमें निकल जाए, क्योंकि मसाले खूब बढ़िया से भुन चुके हैं। और आधा गिलास इसमें पानी डालेंगे और इसे खूब बढ़िया से चला लें। आधा गिलास पानी काफ़ी है इस सब्ज़ी को गलने के लिए, क्योंकि सब्ज़ी हम पहले भी बहुत बढ़िया से तेल में फ्राई कर चुके थे। फिर मसालों के साथ इसे भुने और अब इसे हम थोड़ी देर के लिए ढक कर अब पकाएँगे। और गैस का फ्लेम हम एकदम रखेंगे मीडियम टू लो। और इस तरीके से सब्ज़ी एकदम बस दो से तीन मिनट ही हमें पकाना रहता है पानी डालने के बाद। खूब बढ़िया से ये सब्ज़ी पककर तैयार हो जाती है। तो लीजिए बनकर तैयार हो गई भिंडी की हरी हरी एकदम चटपटी सब्ज़ी, वो भी इसका बिना कलर चेंज हुए। और आप देख सकते हैं सब्ज़ी में लसलसापन एकदम बिल्कुल नहीं है। तो इस तरीके से अगर आप भिंडी की सब्ज़ी बनाएँगे तो बहुत बढ़िया बनेगी। और अब हम डालेंगे ऊपर से थोड़ी सी कटी हुई धनिया, जिससे सब्ज़ी का टेस्ट बहुत ही बढ़िया आएगा। और गैस को करेंगे बंद। तो चलिए इसे हम अलग से भी आपको दिखा देते हैं और फटाफट लगे हाथ ही हम सेक लेते हैं रोटी को, क्योंकि सुबह सुबह का ब्रेकफास्ट हो तो बहुत ही भाग दौड़ रहती है, काम भी रहता है, तो उसी में हम रोटी भी सेक ले रहे हैं। तो इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आपको कैसी लगी ये भिंडी की सब्ज़ी? वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो रोटी भी बन चुकी है और हम कोई पराठे नहीं बनाने वाले हैं। सुबह सुबह अगर इस तरह की रोटी और सब्ज़ी मिल जाए तो ये हेल्दी नाश्ता होता है। इस, इसी तरीके का नाश्ता हमें करना चाहिए। तो ये देखिए भिंडी की सब्ज़ी कितना बढ़िया बना है, लग रही है ना एकदम हरी हरी सी। और ये देखिए सब्जी को हम चलाकर भी दिखा रहे हैं, इसका कलर और टेक्सचर कितना बढ़िया आया है। तो अभी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए। वीडियो अच्छी लगी तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा ताकि मुझे भी अच्छा लगे। आपको इस रेसिपी की वीडियो कैसी लगी और आप इस रेसिपी को कब ट्राई करने वाले हैं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है उनका बहुत बहुत धन्यवाद। और जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उनसे रिक्वेस्ट है कि आप फटाफट से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आप मुझे थोड़ा सपोर्ट भी कर सकें और मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन भी आप तक पहुंच सके। एक बार इस तरीके से भिंडी की सब्ज़ी ज़रूर बनाइएगा, आपको ये रेसिपी बहुत अच्छी लगेगी। बनाने का तरीका बहुत ही सिंपल है, मसाले इसमें बहुत ही सिंपल से पड़ेंगे। अगर आप चाहें तो पैकेट वाले मसालों का भी यूज कर सकते हैं, लेकिन इसे बनाने का तरीका सेम टू सेम यही रहेगा। और जब आप इसे एक बार बनाकर खाएंगे तब आपको पता चलेगा कि इसका टेस्ट कितना ज़बरदस्त है। तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा। तो बाय, राधे राधे।